Hello guys, welcome back to study. अभी पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि जैसे एयरफोर्स ग्रुप सी का जो है आपका फॉर्म अप्लाई करने का date forty forty five days बढ़ गया, ठीक है, जिसमें कि पंद्रह से चौबीस वैकेंसीज हैं। अब ये इंडियन एयरफोर्स जो ग्रुप सी की है, ठीक है ना। अब यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं कि इसका Syllabus क्या होता है, इसको फॉर्म को कहाँ अप्लाई करना है, किस तरीके से फिल करना है। देखो मतलब फिल करना तो बहुत ईजी प्रोसेस है, अपना नाम वगैरह सब कुछ फिल करना है, फोटो वगैरह चिपका देना है, कुछ करना नहीं है। बाकी पोस्टल एड्रेस क्या करना है, जिस भी आप एयरफोर्स स्टेशन के लिए अप्लाई कर रहे हो वो एड्रेस पे आपको लिख के भेज देना, ठीक है। ये तो मतलब फिलअप करने का प्रोसेस ईजी है बहुत ज़्यादा, और इस पर टाइम वेस्ट नहीं कर रहा because इस पर बहुत सारे वीडियोस बन रखे हैं ऑलरेडी यूट्यूब पे, तो आप लोग सर्च कर लेना how to fill air force group C form, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको क्लियर पता चल जाएगा। अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या क्या प्रोसेस है यहाँ पे, समझ लो। पहली चीज़ पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि गाइज यहाँ पे पहला चीज़ हमारा डिस्कस होगा कि देखो ये चीज़ मैं डिस्कस नहीं करूँगा कि यहाँ पे किस मतलब किस पोस्ट के लिए अप्लाई करें, वो आपकी रिक्वायरमेंट है, आपके पास क्या मतलब एक्सपीरियंस है क्या नहीं है, तो उसके अकॉर्डिंग आप मतलब फिल करो, ठीक है। मैं आपको ये चीज़ बताऊंगा कि यहाँ पे मतलब आपका एग्जाम का प्रोसेस क्या होगा, ठीक है। एग्जाम में क्या क्या Syllabus आएंगी, क्या क्या पढ़ के जाएंगे, तो हमारा फर्स्ट अटैम्प्ट के अंदर ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। और ये वैकेंसीज जो सारी वैकेंसीज हैं वो मतलब किस लेवल की हैं, अच्छी है नहीं है, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे मतलब कैसी इसकी जो है जैसे लाइफ कैसी होती है इसमें, ये सब चीज़ें के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेंगे गाइस, ठीक है। और इसके अलावा पहले सबसे पहले जानना है कि इस फॉर्म को फिल कहाँ से करना है, डाउनलोड कहाँ से करना है। देखो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाना और इस पीडीएफ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे, इसको डाउनलोड कर लेना। और जैसे ही डाउनलोड करके मैं स्क्रॉल करके नीचे कर रहा हूँ, सबसे लास्ट पेज पे जाओगे ना यहाँ पे, तो ये एक चीज़ दिख जाएगा आपको, ठीक है, प्रोफॉर्मा फॉर एप्लीकेशन, ठीक है। तो इसको आप लोग प्रिंट आउट कराओगे, ये जो फॉर्म का एक क्या है फॉर्मेट है, इसको प्रिंट आउट कराओगे आप लोग, ओके ना। अब इसको प्रिंट आउट करा के क्या करोगे आप, दुकान वाला समझ लेगा आपके बारे में, समझा देगा आपको। आपको प्रिंट आउट करना है यहाँ से ऊपर से नीचे तक है, फिर इसको फिल कर देना है। फिर जो इन्वेलप आता है ना, जैसे हम लोग की पोस्ट ऑफिस में जाके देखो कुछ लोग पूछ रहे थे कौन सी पोस्ट ऑफिस से अप्लाई करेंगे। देखो आपके लोकल एरिया में जो भी पोस्ट ऑफिस है वहाँ पे देखो सिम मतलब साधारण पोस्ट होता है ना, वो मत करना है, स्पीड पोस्ट करना है आप लोग, ठीक है ना। तो पूरा एड्रेस वगैरह सब कुछ आपको दिया हुआ है इस पर, जिस भी एयरफोर्स स्टेशन वो कर रहे हो वहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है इसमें। तो वो सभी चीज़ को फिल करके आपको उस एयरफोर्स स्टेशन पे क्या करना है, सेंड कर देना। मतलब चिट्ठी विट्ठी तो लिखने आती होगी मुझे उम्मीद है, ठीक है। एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ पे जो लिखा हुआ है फॉर ऑफिशियली रिकॉर्ड्स, उसको मत फिल कर देना, बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा फिर, ठीक है। बाकी फ़ोन नंबर ये सभी चीज़ें, ईमेल आईडी जाना, जो चीज़ें मांग रही है, अगर ईमेल आईडी मांग रही है, फ़ोन नंबर मांग रही है, जो भी मांग रही है, date of birth, father's name, खुद का नाम सही सही फिल करना, अदरवाइज कैंसलेशन का डर बनता है, मतलब फॉर्म आपका सबमिट नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आ, मतलब गौर करना है इन सब चीज़ों पे। अब गाइस बात कर लेते हैं हम लोग पहले ना कि मोड ऑफ सिलेक्शन क्या होगा, उसके बाद हम लोग कौन सी पोस्ट क्या है, अच्छी है खराब है, उसके ऊपर बात करेंगे फिलहाल तो, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे जो मैं कहना चाहूँगा आपको कि मोड ऑफ सिलेक्शन में अगर बात की जाए, ठीक है, तो मैं इसको ज़रा से जूम कर दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसको किस तरीके से हम लोग समझेंगे।
हम्म, यहाँ पे जो है स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा ये चीज़ कम्प्लीटली कि मोड ऑफ सिलेक्शन यहाँ पे लिख रहा है। पहले क्या क्या आपको किसकी किसकी एडमिट कार्ड आएगी पहले समझ लो। देखो आप फॉर्म जो फिल कर रहे हो, अगर आपकी इस फॉर्म को फिल करने की एज जो है, एज लिमिट कल मैंने कल की वीडियो में बताया था क्या क्या होगी, इन सब क्राइटेरिया को आप मतलब फुलफिल कर रहे हो, मतलब कहने का मतलब आपकी एज लिमिट है। और इसमें एज लिमिट देखो ज़्यादा मायने नहीं रखता, क्योंकि अगर आप ओबीसी से हो तो आपको तीन साल ऐसे ही मिल जा रहा है, एस सी एस टी हो तो और भी ज़्यादा पाँच साल मिल जा रहा है, और आप जनरल कैटेगरी भी हो तो आपको पच्चीस साल तक मिल रहा है। आप क्या चाहिए, अब आपको बुढ़ापे तक थोड़ी सिलेक्शन लेंगे वो लोग, तो इतना काफ़ी है आपके लिए। तो मोड ऑफ सिलेक्शन में पहले तो आपका एज लिमिट्स वो मायने होना चाहिए कि आप एज लिमिट्स के अंदर आते हो। ऐसा नहीं कि अठारह साल मांग रहे तो आप साढ़े सत्रह के हो फिर भी अप्लाई कर दो, फिर प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। तो जो मिनिमम एज लिमिट है तो उसको फॉलो करना होगा। मिनिमल मिनिमम जो क्वालिफिकेशन जिस पोस्ट के लिए जो भी मांग रखा है वो होना चाहिए आपके पास, ठीक है ना। डॉक्यूमेंट्स एंड सर्टिफिकेट्स, जो भी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांग रहा है वो सभी चीज़ों को फिल करके आपको देना होगा। तो वो सर्टिफिकेट्स भी आपकी होगी तो ही आपकी एडमिट कार्ड आएगी। मान लो जैसे कि आपने स्टेनो के लिए अप्लाई कर दिया, ठीक है, या फिर किसी भी मान लो या फिर टीन स्मिथ करके एक है वहाँ पे कुछ इंडस्ट्रियल वहाँ का सर्टिफिकेट मांग रहा है उस पोस्ट के लिए, तो वो सर्टिफिकेट है नहीं, आपने टीन स्मिथ पोस्ट के लिए अप्लाई कर दिया है वैकेंसी देख के कि इसमें वैकेंसी ज़्यादा है, बट आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है, सर्टिफिकेट आपने भेजा नहीं है, तो फिर तो एडमिट कार्ड आपको नहीं भेजेंगे, जैसे को तैसा है, ठीक है। तो यहाँ पे वो सभी चीज़ों को समझ लेना, यहाँ पे जो भी आपका एलिजिबिलिटी है वो सभी चीज़ें ठीक है तो चलो ठीक है। उसके बाद गाइज, उसके बाद क्या होगा, the eligible candidate will be required to appear to the written test. तो वो अगर वो सभी चीज़ें हैं तो आपकी एडमिट कार्ड आ जाएगी, कॉल लेटर आ जाएगा। और कॉल लेटर कहाँ से आएगा समझ लो, ये भी गाइज यहाँ पे ऑनलाइन कुछ भी नहीं हो रहा है, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है candidates will be issued call letter for written test. ये जो है ना आपको जिस तरीके से आप फिल कर रहे हो उसी तरीके से ये कॉल लेटर भी आएगा बाय पोस्टिंग चांसेस, मतलब ये चांस क्या है यहाँ पे ऑनलाइन के बारे में कुछ दिया ही नहीं है, तो वो भी बाय पोस्ट ही आएगा। जिस तरीके से आज के चार पाँच साल पहले एयरफोर्स सिलेक्शन लेता था ना, मतलब एयरफोर्स एक्स वाई ग्रुप जैसे लेता था, ऑफलाइन फिल करो ऑफलाइन कॉल लेटर आएगा, ये सभी चीज़ें बिल्कुल भी उसी तरीके से ग्रुप सी का भी, बात समझ में आ गया ना, ये चीज़ समझ लो। तो ये चीज़ है। अब यहाँ पे पता कैसे चलेगा कि आपको आया, ठीक है, पर्सनली फ़ोन करके तो बोलेंगे नहीं आपको, मतलब एक तरीके से कहा जाए कि आपने जहाँ से पोस्ट, जिस पोस्ट ऑफिस में कर रहे हो ना, तो वहाँ पे मतलब हर पंद्रह दिन पे जाके, अभी तो फ़िलहाल नहीं, अभी कम से कम चालीस डेज है आपके पास फॉर्म फिलअप करने का, तो इसके बाद ही आप क्या करना, जाना एटलीस्ट जो थोड़ा सा जान पहचान बनाओ, अपना नंबर दे दो, ठीक है, ताकि आपके नाम से कोई लेटर वगैरह आए तो आपको कॉल कर देंगे। जनरली हम लोग यही करते हैं ना, तो वो काम भी आप लोग कर लेना इसको, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। फिर गाइस यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं कि रिटन टेस्ट जो होगा वो किस तरीके से होगा। तो रिटन टेस्ट तो आपका ऑफलाइन ही होगा, ऑनलाइन तो होगा नहीं, चीज़ तो पता है, लेकिन रिटन टेस्ट के अंदर सब्जेक्ट्स क्या क्या होंगे, ये सबसे बड़ी मतलब बात हो जाती है ना यहाँ पे। तो गाइस देखो रिटन टेस्ट में सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। आप लोग वाई ग्रुप की जो तैयारी कर रहे हो ना, एयरफोर्स ग्रुप वाई की, बिल्कुल वैसे ही है। देखो यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, ठीक है, मतलब रागा का सेक्शन जो हो गया एक तरीके से आपका जनरल इंटेलिजेंस मतलब एक तरीके से रीजनिंग हो गया इसके अंदर, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया भाई, रीजनिंग यहाँ पे लिया जाएगा। इसके बाद है न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड। आपका न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड कैसा होगा भाई, कॉम्पिटिटिव क्वेश्चंस होंगे। अब ऐसा नहीं है कि आपके ट्वेल्थ लेवल के क्वेश्चंस आएंगे, ऐसे नहीं होंगे, ठीक है ना। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस दिए जाएंगे आपको कहाँ से, और जैसे कि आपको वाई ग्रुप में पूछे जाते हैं, अब एक से दो क्वेश्चन उठा के डाल दिए जाए ट्वेल्थ लेवल के, उसको एक्सेप्शन माना जाता है, बट ऐसा दिया नहीं जाएगा, ठीक है ना। जैसे कभी कभार मॉड वाले क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा दिमाग सठियाता तो डाल देते हैं लोग, ठीक है, बट मॉड वाला क्वेश्चन देंगे नहीं। मोस्ट प्रॉब्ली चांसेस है कि आपको यहाँ पे चांसेस नहीं हंड्रेड परसेंट लेके चलो तो आपको वाई ग्रुप के Syllabus को फॉलो करके चल रहे हो, मैथ को, रीजनिंग को, इवन आप जनरल अवेयरनेस को तो अच्छे से करके जाना और जनरल इंग्लिश को, ठीक है ना। तो ये सभी चीज़ें, जनरल इंग्लिश भी वही है, एक्स वाई वाली चीज़ें हैं, तो ये सभी चीज़ें गाइज आपको ली जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, यहाँ पे यहाँ पे है साफ साफ लिखा हुआ है question cum answer paper will be English and Hindi. आपका जो क्वेश्चंस मिलेंगे वो हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होंगे, ऐसा नहीं कि सिर्फ हिंदी में क्वेश्चन नहीं होगा, इंग्लिश में भी होगा, ठीक है। तो आप समझ सकते हो एक ही पेपर पे दोनों साइड रहेगा आपका, एक तरफ हिंदी एक तरफ इंग्लिश, जो भी प्रेफर करते हो उसको देख के आप लोग आंसर करते रहना। फिलहाल गाइज ये जो क्लियर हो जाने के बाद आप जिस भी पोस्ट के लिए कर रहे हो, अगर उसके अंदर देखो स्किल टेस्ट है, अब स्किल टेस्ट क्या होती है, स्किल टेस्ट के अंदर आ जाता है, जैसे स्टेनो के लिए कर रहे हो तो वो स्टेनोग्राफी जिसको बोलते हैं ना वो वाली हो जाती है, फिर से आपका टाइपिंग वगैरह हो जाता है, फिजिकल हो गया आपका, प्रैक्टिकल टेस्ट जो भी इसमें है वहाँ पे, ये सभी चीज़ें आपको कराई जाएंगी। Shortlisted candidates are bring to original certificates, copies of annexure, फिर से आपका अटैच्ड विथ एप्लीकेशन, मतलब ये जितने भी सर्टिफिकेट्स आपने कॉपी अप्लाई किया करते टाइम जो है ना दिए हैं, उन सबको ओरिजिनल भी लेके जाना होगा आपको, ये सब चीज़ें हैं गाइस, ठीक है ना। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है। और एग्ज़ाम के बारे में कह लूँ कि एग्ज़ाम बड़ा ईजी होता है, ठीक है ना। मैंने थंबनेल पे इसीलिए लिखा था, इसीलिए लिखा था गाइस कि बहुत ही आसान एग्ज़ाम है, आपको क्रैक करना कोई बड़ी बात नहीं है, ये आराम से आप क्रैक कर सकते हो थोड़ा बहुत प्रिपरेशन करके जाओगे तो। तो ये तो रही बात अलग थी, ठीक है। अब एज लिमिट के बारे में हम लोग इस वीडियो में फिर से बात नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हमने कल कर रखा था। अब बात करेंगे पोस्ट वाइज के, देखो पूछोगे ना कि किस पोस्ट के लिए हम लोग अप्लाई करें, ठीक है। तो गाइज ये एक थोड़ा सा अजीब सा सवाल आता है, देखो किस पोस्ट के लिए अप्लाई करें ये चीज़ मैं आपको डायरेक्टली नहीं बोलूँगा कि आप देखो, आप मान लो कि मान लो जैसे कि आपको टाइपिंग आता ही नहीं है तो टाइपिंग कर सकते हो। जैसे एलडीसी के लिए आपको अप्लाई करना है तो आपको हिंदी या फिर इंग्लिश में टाइपिंग आनी चाहिए, नहीं आता तो आप सोच रहे हो कि नहीं करें, लेकिन आपके अलावा आपके पास कुछ और सर्टिफिकेट है ही नहीं, मान लो एग्जाम्पल के तौर पे, तो आपके पास चांस ये है कि आपके पास एज भी है, आपके पास दो हाथ भी है, आपके पास उंगलियां भी है, तो आप टाइपिंग सीख सकते हो। जित मतलब अभी फॉर्म फिल कर करके आप टाइपिंग क्लास कोई पकड़ लो, अगर घर के आसपास है, फिलहाल तो लॉकडाउन में नहीं है, अगर पीसी वगैरह है तो घर पे प्रैक्टिस करो, यूट्यूब पे कोर्सेज दी रही हैं टाइपिंग कैसे करें, तो ये सब चीज़ें करके थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, क्योंकि सिलेक्शन आपको लेना तो मेहनत भी आपको करना होगा, है ना। तो टाइपिंग वो सीखी जा सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, और बहुत ज़्यादा स्पीड मांगी है, थर्टी फाइव मतलब थर्टी वर्ड पर मिनट के हिसाब से, या फिर थर्टी फाइव मांग रहा है इसमें सिर्फ, ठीक है। अगर इंग्लिश ही करनी है तो आपको थर्टी फाइव मतलब वर्ड पर मिनट मांग रहा है, बहुत ईजी सा टाइपिंग है, बहुत डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है ना, आप कर सकते हो इसके अंदर, ठीक है ना। तो ये बाकी मल्टीटास्किंग स्टाफ, ये सभी चीज़ें पोस्ट गाइज देखो, अब यहाँ पे सवाल आ जाएगा ना, पूछ रहे थे कुछ लोग कि सर कोई कोई पोस्ट बता दो जिसको हम अप्लाई कर दें। देखो गाइज एक चीज़ मैं यहाँ पे साफ साफ कहना चाहूँगा कि पोस्ट के बारे में सवाल पूछना ये थोड़ी सी डिफिकल्ट चीज़ हो जाती है। रीज़न क्या है, पोस्ट के बारे में सवाल पूछना डिफिकल्ट क्यों हो जाती है?
इसका रीज़न ये है कि बहुत सारे बच्चों को ना यहाँ पर डीमोटिवेट हो जाएंगे। मैं अगर बोल दूँ कि आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करो, आप उस पोस्ट के लिए अप्लाई करो, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा ना कि सारे लोग ये सोचेंगे कि आपने इस पोस्ट का नाम लिया, उस पोस्ट का नाम नहीं लिया, मैंने इसके लिए अप्लाई कर रखा है ऑलरेडी, क्योंकि तो फॉर्म पहले भी फिल हुआ था ना, अभी डेट, डेट को एक्सटेंड किया गया है। तो इसमें अपनी जो है ना टैलेंट के अकॉर्डिंग, अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग, आपके पास कौन सा सर्टिफिकेट है उसके अकॉर्डिंग वैकेंसीज को देख के अपने एयरफोर्स स्टेशन में आप देख लेना कि उस, आप जिसके लिए अप्लाई कर रहे हो उसमें कौन सी वैकेंसीज कितनी है, उसके अकॉर्डिंग फिल कर दो। और हाँ, ये सारी इनकी लाइफ स्टाइल कैसी होती है सबसे पहले तो ये पूछोगे आप लोग। तो लाइफ स्टाइल का ही देखो, एक चीज़ मैं आपको खुल के बता दूँ कि बहुत सारी पोस्ट इसके अंदर जैसे जैसे एलडीसी हो गया, ठीक है, और स्टेनोग्राफर हो गया, ये सभी जो है ना हिंदी टाइपिस्ट हो गया, ये सभी चीज़ें जो हैं आपको मतलब, मतलब एक तरीके से कही जाए तो अच्छी खासी पोस्ट हैं, ठीक है। अब इसके अलावा गाइज कुक का हो गया, ठीक है, फिर से आपको स्टोर कीपर हो गया, एटसेट्रा एटसेट्रा, और भी बहुत सारे पोस्ट हैं। तो इनको मैं ख़राब नहीं कहूँगा, लेकिन उनकी तुलना में थोड़ा सा लो है। बट एक चीज़ हाँ, ऑल ओवर मिला के कहा जाए तो ये इंडियन एयरफोर्स की जॉब है, ठीक है। एक रुतबा आपके पास अपना रहेगा कि आप इंडियन एयरफोर्स में क्या कर रहे हो, सर्व कर रहे हो, ठीक है ना। तो ये चीज़ मत लेके चलना कि छोटी बड़ी पोस्ट कुछ नहीं होती है, पहले इंडियन एयरफोर्स में जाओ और देश की सेवा करो, वो बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है ना। फिलहाल तो अपना कौन सी पोस्ट पे गए ये आपके टैलेंट के ऊपर डिपेंड करता है, आपके एक्सपीरियंस के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो इसमें कहीं भी कोई कंपटीशन है नहीं, क्योंकि बहुत सारी पोस्ट है और सारे पोस्ट के लिए गाइज सारे बच्चे तो अप्लाई करेंगे नहीं, किसी एक पोस्ट के लिए करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जो भी क्वेश्चंस और भी होंगे आप कमेंट सेक्शन में कह सकते हो। और इसको गाइज जितने भी बच्चे पॉसिबल है सभी अप्लाई करना, मैं तो ये कहूँगा जितने अभी नहीं किए हैं ना वो सभी अप्लाई करना, क्योंकि आपके पास लगभग फोर्टी डेज है अप्लाई करने के लिए। तो करना कैसे है, इसके बारे में क्या क्या फिल करना है स्टेप बाय स्टेप। देखो स्टेप बाय स्टेप फिल करने के लिए भी कुछ ज़्यादा टेंशन लेना नहीं है। अब देखो आपको परमानेंट यहाँ पे एड्रेस पूछ रहा है, आपका मान लो नाम पूछ रहा है, ये सभी चीज़ें तो आपको आएगी ना। यहाँ पे किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, नाम पूछ रहा है, यहाँ पे ब्लॉक लेटर में फिल कर देना, यहाँ पे फोटो चिपका देना, ये सभी चीज़ें तो date of birth, father's name, इसमें कुछ ऐसा नहीं है जिसको आपको पता नहीं है, ठीक है ना। परमानेंट एड्रेस, एड्रेस कॉरेस्पॉन्डेंस, ये सभी चीज़ें जो है ना आपका, तो आप एक ही जगह पर रह रहे हो तो दोनों जगह एक ही एड्रेस भर देना, ठीक है। और ये सभी चीज़ें मतलब जहाँ पे आप एडमिट कार्ड मंगाना चाहते हो तो कोशिश करना घर वाले अपने गांव वाले मंगाओगे तो बेहतर रहेगा, दोनों जगह एक ही एड्रेस भर के। बाकी कास्ट सर्टिफिकेट, कास्ट क्या हो, बीसी जनरल, ये सभी फिल करना, कुछ भी ऐसा नहीं जो आपको नहीं जानते हो इसके अंदर, ठीक है, वो सब कुछ आप जानते हो। आपके पास टेक्निकल ट्रेनिंग एक्सपीरियंस है तो दो, अदरवाइज नील कर दो, छोड़ दो। डोमिसाइल देना होगा गाइज आपको, अटैच सिर्फ अटैच्ड कॉपी इसका, मतलब जो भी फोटो स्टेट दोगे वहाँ पे अपना खुद का सिग्नेचर वगैरह होना चाहिए, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें, बाकी स्टेप बाय स्टेप करने के लिए आप एक बार यूट्यूब पे सर्च कर लो, वहाँ पर मैंने भी बताया, आपको हो सकती है मेरी वीडियो मिल जाए। बाकी ये वीडियो बताओ तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। फिलहाल एक चीज़ रहना कि आपको ऑफिशियली जो रिकॉर्ड्स है उसको फिल मत करना, बाकी सारी पोस्ट बेटर हैं, आप अप्लाई करो, जल्दी से जॉब लो। और अभी से ही मेरी विशेष होंगी, ऑल the best, तैयारी करो। और हाँ गाइस, Syllabus वाई ग्रुप की फॉलो करो, सिलेक्शन फिक्स है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना सारे बच्चों के, ताकि गाइस अगर आपके काम लायक नहीं है तभी तक अगर देख रहे हो तो ताकि उसको भी ये वीडियो मिले जिसका काम लायक है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।